जमानत की शर्तों का उल्लंघन करने पर क्या सज़ा हो सकती है? कोर्ट के किसी भी तारीख पेशी पर ना जाने पर क्या प्रावधान कर सकती है? यदि कोई व्यक्ति किसी ऐसे अपराध में मुलजिम है, अपराधी है, तो उस व्यक्ति की यदि जमानत होती है तो यदि तारीख पेशी पर नहीं जाता है तो उसके लिए दंड का क्या प्रावधान है? इस विषय को जानने से पहले यदि मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी कोई व्यक्ति जमानत की शर्तों का उल्लंघन करता है और कोर्ट द्वारा किसी व्यक्ति को, किसी अपराधी को जमानत दे दी जाती है और जमानत देने के बाद उस व्यक्ति को एक सख्त निर्देश दिया जाता है जिसको वह व्यक्ति अमल करता है, उन शर्तों को पालन करता है। वह शर्तें क्या हैं, जमानत की शर्तें क्या हैं, वह निम्न बिंदुओं पर हैं, उनको विषय में जान लेते हैं। नंबर 1, तारीख पेशी पर आना। नंबर 2, किसी विपक्ष पार्टी या गवाह को धमकी ना देना। नंबर 3, सबूतों को या साक्ष्य को ना मिटाना। नंबर 4, देश से बाहर न जाना। नंबर 5, बेल बांड भरना। कोर्ट के द्वारा किसी व्यक्ति को जब जमानत दे दी जाती है और जमानत देने के बाद वह तारीख पेशी पर किसी कारणवश या लापरवाही से नहीं जाता है तो कोर्ट को लगता है कि यह व्यक्ति जमानत की शर्तों का उल्लंघन करता है, तो उस व्यक्ति की जमानत जब्त कर ली जाती है। वह आईपीसी की धारा 229 के तहत दोषी हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति जमानत की शर्तों का उल्लंघन करता है तो निम्न प्रकार के चरण हैं और उस तहत उनको अलग अलग स्टेज पर उस व्यक्ति को सजा मिलती है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं, यदि कोई व्यक्ति तारीख पेशी पर नहीं आता है और लापरवाही से नहीं आता है या कोई कारण है तो अपने वह वकील के माध्यम से अपना कारण पेश कर सकता है, जिससे कोर्ट वह आपको अगला टाइम देती है, अगली तारीख लग जाती है।
लेकिन वहीं कोई कारण नहीं है, आप लापरवाही से नहीं जाना चाहते हैं, आप जाना ही नहीं चाहते हैं कोर्ट, तो उसके लिए कोर्ट आपके खिलाफ वारंट इशू करती है और पुलिस बल के साथ आपको न्यायालय में बुलाती है। जब जाते हैं तो आपको आईपीसी की धारा 229 के तहत आपको उसके खिलाफ भी एक और मुकदमा दर्ज हो जाता है। दूसरे नंबर की स्टेप की बात करें, तारीख पेशी पर नहीं जाना और अपनी रिश्तेदारियों में घूमते रहना, भागे भागे घूमते घूमते रहना, यानी कि आप न्यायालय पे जाना ही नहीं चाहते हैं और वह कहीं अपने रिश्तेदारियों में घूम रहा है तो कहीं दूसरे स्टेट में घूम रहा है तो कहीं बाहर घूम रहा है। तो कोर्ट जब परेशान हो जाती है तो उस व्यक्ति को भगौड़ा साबित कर देती है। वह सीआरपीसी की धारा 82 के अंतर्गत उसको भगौड़ा साबित कर दिया जाता है और साथ ही साथ उसकी जो संपत्ति है, घर द्वार, गाड़ी, बंगला, जमीन, खेती जो भी है XYZ, उसकी जो भी संपत्ति है, चल और अचल संपत्ति कोर्ट को अपने अंडर में ले लेती है। वह सीआरपीसी की धारा 83 के अंतर्गत उसको निर्देश करती है और साथ ही साथ उसको अदालत आईपीसी की धारा 174 के अंतर्गत उसके अंतर्गत मामला दर्ज कर लेती है, जिससे उसको 7 साल की सजा भी हो सकती है। तो इस प्रकार से हमारा कहना यही होगा कि आप यदि कोर्ट आपको बुलाती है तो आप निश्चित तौर पे हर तारीख पेशी पर अवश्य जाएं, जिससे आपकी सहूलियत के अनुसार आपके अकॉर्डिंग कोर्ट के मुताबिक वकील के माध्यम से जो सलूशन होगा उस सलूशन पर वह कार्य करेगा और आपके प्रोसीजर को आगे बढ़ाएगा और आपको रिलीफ भी मिलेगा। लेकिन वही यदि आप सरगना बनना चाहते हैं तो आपके निश्चित तौर पे और भी सारे केस मुकदमे और भी दर्ज हो जाएंगे। इस वजह से किसी भी कोताही ना करें, कोर्ट की गरिमा को बनाए रखें और कोर्ट की अवहेलना ना करें और समय से पहुँचें और समय से सारी चीज़ें लें। यदि जो चीज़ से समझ में ना आवे तो अपने नज़दीकी एडवोकेट के माध्यम से सलाह ले सकते हैं। अदरवाइज यदि हमसे लेना चाहते हो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो निश्चित तौर पे हम अपनी आपकी समस्या को समझने का प्रयास करेंगे और उसमें बताने का भी प्रयास करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।